हेयर कलर में लोगों को हेयर कलर से रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम होते हैं वो ज़्यादातर रेड कलर में होते हैं। लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कौन सा ट्यूब यूज़ किया जाए। तो आज मैं आप लोग को पूरा डिटेल में इसका वीडियो बताऊंगा कि आप लोग को किस तरह ये कलर करना है। और आप दो बॉक्स देख रहे हो उसमें भी काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूजन है। तो चलिए आपका कंफ्यूजन दूर होगा, बट उसके पहले आप लोग हेयर चेक कर लीजिए। तो दोस्तों जब तक हम हेयर चेक कर रहे हैं आप लोग फटाफट लाइक कर लीजिए, क्योंकि लाइक करने में ज़्यादा मेहनत नहीं लगती दोस्तों। जल्दी से वो थंब वाला बटन को क्लिक करके लाइक कर लीजिए, और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो चलिए आगे वीडियो में देखते हैं कि कलर किस तरह करना है। हेयर्स आप लोग देख सकते हो कि काफ़ी ज़्यादा ड्राई और फ्रिजी हेयर हैं, और इन्होंने पहले कलर करवा चुके हैं। इन्होंने कम से कम एक साल पहले मुझसे ही कलर करवाया था। तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि जो हमने इसे कलर किया, सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ग्लव्स पहनना। हाथों में ग्लव्स होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि काफ़ी केमिकल से हम लोग इसे यूज़ करने वाले हैं। तो देखिए हम लोग शेड कार्ड लिए हैं Loreal माजरियल का, और उसमें सारे कलर हैं, और मैं कौन सा कलर यूज़ करने वाला हूँ इस हेयर्स पर, तो आप लोग को मैं शेड कार्ड में पहली बात दिखा देता हूँ। फिर आप लोग को बॉक्स दिखाऊंगा कि जो दो बॉक्स देखा वो दोनों बॉक्स में से एक बॉक्स यूज़ करने वाले, एक बॉक्स कौन सा है। तो देखिए मैं यूज़ कर रहा हूँ माजी कंट्रास्ट मेजेंटा रेड। जी हाँ, बहुत ही ज़्यादा फेमस Loreal का प्रोडक्ट है मेजेंटा रेड, जो कि Loreal का रेड फैमिली से आता है। और आप लोग को मैं दिखाता हूँ, देखिए दो कलर जो देख रहे हो, एक है थोड़ा सा मरून टाइप के कलर में बॉक्स है और एक दूसरा बॉक्स है। तो ये दोनों बॉक्स मेजेंटा रेड का ही है, बट आप लोग को बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजन होगा जब मार्केट में लेने जाओगे, क्योंकि ये जो पहला वाला आप लोग देख रहे हो माजी कंट्रास्ट जिस पे लिखा है, वो बहुत पहले वाला बॉक्स है, जो कि अब पैकेजिंग चेंज होकर आप लोग देख सकते हो जो एकदम रेड कलर में दिख रहा है बॉक्स, अब उस तरह का बॉक्स आने लगा है। तो आप लोग जब भी मैजेंटा रेड लेने जाएं तो कंफ्यूज मत होना, नहीं तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे कि हमने तो वीडियो में अलग देखा था और ये अलग। इसीलिए मैं दोनों बॉक्स आप लोग को दिखा रहा हूँ कि मेजेंटा रेड के जो पहले वाले बॉक्स से अब चेंज हो गए हैं और ये भी नया बॉक्स आया है। तो चलिए मैं आप लोग को अब अंदर का ट्यूब दिखाता हूँ। तो ये देखिए ट्यूब भी इस टाइप का वाइट कलर का आया है, पहले रेड कलर का ट्यूब था। ट्यूब तो मेरे पास नहीं है, बट आप लोग समझ जाना बॉक्स देखकर। तो चलिए अब हम निकालते हैं हमारा लिक्विड जो हमारा रेड कलर है। तो देख सकते हो आप लोग, मैं आज आप लोग को दिखाऊंगा कि हमें किस तरह मिक्सिंग करना है, किस तरह कलरिंग करना है और एक अमेजिंग सा लुक पाना है। तो चलिए हेयर के अकॉर्डिंग हम फटाफट पहले ट्यूब्स का कलर निकाल लेते हैं। तो आप लोग कभी भी थोड़ा सा कम ही ट्यूब निकालना, क्योंकि अगर कलर कम हुए तो हम एक्स्ट्रा बाद में कलर निकाल सकते हैं, बट अगर एक बार ज़्यादा कलर निकाल दिए तो फिर उसके बाद में वो कलर वेस्ट हो जाएगा। तो आप लोग दो बार अप्लीकेशन करने के लिए कलर लोगे तो चलेगा। तो मैं यूज़ कर रहा हूँ ट्वेंटी वॉल्यूम। ट्वेंटी वॉल्यूम आप लोग डेवलपर कोई भी कंपनी का ले सकते हो, क्योंकि सारे कंपनी के डेवलपर एक तरह से सेम ही होते हैं। तो देखिए अब हम इसे कर रहे हैं मिक्सिंग। आप लोग को मिक्सिंग रेशियो रखना है one is to one in the half, यानी कि अगर आप लोग ने पचास परसेंट अगर आप लोगों ने क्रीम लिया है तो आप लोग को पचहत्तर परसेंट डेवलपर लेना है। इसे बोलते हैं one is to one in the half. तो चलिए अब हम दिखाते हैं आपको मिक्सिंग करके। आप लोग देख सकते हो कि कितना बेस्ट एक मिक्सिंग होने के बाद में शाइन आ रहा है कलर पर। देखिए यहाँ पर लिखा है one is to one in the half, यानी कि क्रीम का डेढ़ गुना आप लोग को डेवलपर लेना है। तो ये आता है 420 यानी कि 420 रुपीज़ का आता है, ज़्यादा महंगा नहीं है और काफ़ी अमेजिंग सा कलर आता है। तो जब भी आप लोग को ये रेड मेजेंटा करना होगा और अगर डायरेक्टली अगर आप लोग को करना है तो आप लोग ध्यान रखिए कि अगर हेयर्स ब्लैक हैं तो ब्लैक हेयर्स पे आप लोग को 40 या 30 वॉल्यूम यूज़ करना पड़ेगा। बट हमारे यहाँ पर प्री लाइटनिंग हमें ऑलरेडी मिल चुकी है पहले से, तो आप लोग 20 वॉल्यूम में भी यूज़ करोगे बहुत ही अमेजिंग सा रिजल्ट आएगा। या फिर आप लोग को प्री लाइटनिंग करने के बाद में फ्रेंच बालियाज की तरह टेक्निक यूज़ करके आप लोग इसे 20 वॉल्यूम में भी यूज़ कर सकते हो। या फिर कोई कलर्ड वाले हेयर्स आए जैसे कि आप लोग देख पा रहे हो, तो इस टाइप के हेयर्स पर आप लोग डायरेक्टली 20 वॉल्यूम से करिए, काफ़ी अमेजिंग सा रिजल्ट आएगा। तो चलिए अब एप्लीकेशन देखिए कि आप लोगों को किस तरह इसे क्रीम को मल्सीफाई करना है। तो आप लोग देखिए पतले पतले सेक्शंस लेते हुए नेप से हम लोग स्टार्ट करेंगे और आप लोग देख रहे हो कि जो हमने नेप एरिया से जो हमने सेक्शन छोड़ दिया है, एक रूट से वन इंच का हम लोग गैप रखेंगे और देन उसे क्रीम लगाएंगे। आप लोग जब 20 वॉल्यूम से यूज़ करोगे तो आप लोग का जो कलर है वो ओनली फॉर जो हमारा गोल्डन कलर है या फिर जो हमारा ब्राउन कलर है बस उसी पर आने वाला है। ब्लैक हेयर पर बहुत ही एकदम लाइटली आएगा जो कि आप लोगों को सिर्फ शाइन देगा। तो आप लोग बिंदास लगाइए, ये मत सोचिए कि ज़्यादा कलर ब्लैक पर भी आ जाएगा और ज़्यादा दिखेगा, तो ऐसा कुछ नहीं है, बहुत ही लाइट सा कलर आएगा हमारे ब्लैक हेयर पर। तो देखिए step by step हम लगाते जा रहे हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक चैनल पर नए हो और सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मेहनत लगती है वीडियो बनाने में। तो प्लीज़ जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और यहाँ तक वीडियो देख लियो तो लाइक्स भी जरूर करना। तो चलिए वीडियो थोड़ा सा फास्ट करते हैं ताकि आप लोग का ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। और दोस्तों कमेंट्स करके मुझे बताते रहना कि आप लोग को ये वीडियो कैसा लगा है, तो आप लोग कमेंट्स करना भी भूल जाते हो, तो ज़रूर कमेंट्स करना। तो देखिए अब मैं आ चुका हूँ राइट वाले सेक्शंस पे, तो हमने जो लेफ्ट वाला सेक्शन है उसे कंप्लीट किया है। और आप लोग कलर देख सकते हो, कलर्स को लगाने में बिल्कुल भी कंजूसी मत करना। बहुत लोग कलर लगाने में कंजूसी करते हैं जिससे फेडेड लुक आता है, कहीं पर ज़्यादा डार्क कहीं पर लाइट। तो आप लोग कलर अच्छी तरह से मिक्सिंग करने के बाद में कलर को अच्छी तरीके से लगाइए, मिल्सीफाई करिए। अंदर गैप गैप में जहाँ पर कहीं कहीं हेयर्स में देखिए कलर नहीं पहुँच पाते, तो इस तरह आप लोग को मल्सीफाई करके फिंगर से अच्छी तरीके से लगा लेना है। तो ये सब कलर यूज़ करने में काफ़ी ज़्यादा फिंगर का यूज़ करना पड़ता है, जो कि हमारे फिंगर में लगेगा तो हार्म होगा, इसीलिए हम लोग ग्लव्स का यूज़ करते हैं। तो जब भी कलर करिए ध्यान रखिए ग्लव्स ज़रूर यूज़ करना है आपको। ये नहीं कि मैं ब्लैक यूज़ किया तो आप लोग को भी ब्लैक ही यूज़ करना, नहीं, आप लोग वाइट ब्लू जिस टाइप का आप लोग को ग्लव्स मिलता है ग्लव्स यूज़ करिए। तो देखिए हम फिंगर से मल्सीफाई करते हुए एकदम आसानी से जैसे हम ग्लोबल कलर करते हैं उसी तरह आप लोग को कलर करना है। और फिंगर से होने के बाद में अगर आप चाहो कहीं पे ज़्यादा टैंगल है तो आप लोग कोम का भी यूज़ कर सकते हो। देखिए बैक साइड में हमारा कलर्स हो चुका है कंप्लीट। अब हम आ चुके हैं जो हमारा फ्रंट का सेक्शन है वहाँ पर, और फ्रंट के सेक्शन पे भी आपको प्रॉपर तरीके से लगाना है। ध्यान रखिए कि फ्रंट के सेक्शन में कलर लगाते हुए उनके आंखों में ना जाए, क्योंकि ये केमिकल है तो काफ़ी ज़्यादा हार्म कर सकता है। तो बहुत ही प्रॉपर तरीके से आप लोग को कलर लगाना है। तो देखिए बैक साइड में तो हमारे कलर आने भी स्टार्ट हो गए हैं। मैं आप लोग को वॉशिंग चेयर पर भी दिखाऊंगा कि हमारा कलर कितनी जल्दी आ चुका है और कैसा आया है। तो हमें इसे ज़्यादा नहीं, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स रखना है बस, उससे ज़्यादा नहीं रखना है। अगर आप लोग पंद्रह से बीस मिनट भी रखते हो तो भी कलर आ जाएगा, बट हम ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव मिनट्स रखेंगे क्योंकि हमें कोई चांस नहीं लेना है, हमारा कलर बेस्ट आना चाहिए। तो देखिए हमारा कलर पूरा तरह से कंप्लीट लगा चुके हैं। अब जो कलर आप लोग का बचा है थोड़ा बहुत, तो उसे वेस्ट मत करिए। आप लोग ने जहाँ लगाया उसे अच्छी तरीके से ऊपर से लगा दीजिए ताकि उसे कलर को वेस्ट ना हो, कहीं पर अगर छूट गया हो तो वो पूरी तरीके से लग जाए। तो आप लोग को ध्यान देना है और आपका जो भी कलर है उसे वेस्ट नहीं करना है। आप लोग को हेयर्स पर ही लगा देना है, बॉटम में लगाइए, मिडल एरिया में लगाइए, टॉप पर मत लगाना क्योंकि हमें टॉप पे नहीं लगाना है। टॉप पे हमें डार्क ही सेक्शंस रखना है, तो ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो बॉटम में लगाना। तो देखिए मैं आप लोग को चारों तरफ से दिखा दे रहा हूँ कि हमने कलर हमारा जो क्राउन एरिया है उसे छोड़कर हमने खाली मिडल लेंथ को और जो हमारा बॉटम एरिया है वहाँ पर लगाए हैं। आप लोग इस तरह कलर करेंगे तो कभी कोई हार्म भी नहीं होगा। जिन लोगों को कलर से बहुत डर लगता है कि कलर करने से हेयर फॉल होगा, ऐसा कुछ होगा, तो आप लोग ये टेक्निक यूज़ करिए। बॉटम को और जो हमारा मिडल का लेंथ है उसे लगाइए, आप लोग क्राउन एरिया को छोड़ दीजिए। तो चलिए अब हम वॉश कर रहे हैं ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव मिनट्स के बाद, और उसे वॉश करने के लिए हम लोग पहले अच्छी तरीके से पानी से रिंस कर लेंगे। जो भी हमारा कलर है उसे पूरे हंड्रेड परसेंट अच्छी तरीके से निकाल लेंगे। तो देख सकते हो आप लोग कि हमारा कलर देखिए कितना बेहतरीन आ चुका है, और जो ब्लैक हेयर था उस पर खाली हमारा टिंच टाइप में हमारा जो रेड कलर है वो बहुत ही बेहतरीन से आया। तो हम लोग शैम्पू यूज़ कर रहे हैं Loreal का हेयर रिपेयर, और उसे अच्छी तरीके से शैम्पू करने के बाद में हमें कंडीशनर भी करना है। अगर आप लोग के पास कंडीशनर नहीं हो तो आप लोग उसकी जगह पर क्या यूज़ कर सकते हो मैं आपको आगे वीडियो में दिखाता हूँ। तो देखिए पहले हम लोग अच्छी तरीके से शैम्पू कर लेते हैं। शैम्पू करने से जो भी हमारे स्कैल्प में जो कलर वगैरह लगा होगा निकाल देंगे। तो देखिए हम लोग यूज़ कर रहे हैं हेयर स्पा क्रीम का। कंडीशनर अगर आपके पास नहीं है तो आप लोग ये यूज़ करिए, काफ़ी बेहतरीन सा ये टैंगल फ्री करता है और बहुत ही अच्छा सा मॉइस्चर और शाइन दे देता है। तो आप लोग जब भी कंडीशनर आप लोग के पास ना हो तो कंडीशनर की जगह पर या फिर मास्क की जगह पर आप लोग ये हेयर स्पा क्रीम यूज़ करिए, बहुत ही बेहतरीन रिजल्ट आता है। और जो लोग ये ट्राई करते हैं, मुझे पता है कि काफ़ी लोग ट्राई करते होंगे और जो इनको ट्राई कर रहा है उनको पता ही होगा कि कितना बेहतरीन सा रिजल्ट आता है। तो इसे आप लोग को अच्छी तरीके से लेंथ में लगाने के बाद में इसे रिंस कर देना है। अब आप हमें करना है ब्लो ड्राई। तो ब्लो ड्राई करने पर हमारा फाइनल रिजल्ट है, आप लोग देख सकते हो क्या बेहतरीन सा रिजल्ट आया। अभी हमने कोई स्टाइलिंग नहीं दिया है, बस इसे ब्लो ड्राई कर रहे हैं। और आप लोग देख सकते हो जो रेड एरिया है वहाँ पर हमारा जहाँ पर हाईलाइट्स है वहाँ पर थोड़ा सा लाइट टाइप का कलर आया है, और जहाँ पर हमारा ब्लैक है वहाँ पर डार्क टाइप का, मतलब कि एकदम फेडेड वाला लुक दिख रहा है। अब हम करेंगे इसे स्टाइलिंग। तो स्टाइलिंग करने वाला हूँ मैं आइकॉनिक का, जो हमारा आइकॉनिक का आइनिंग होता है उससे। बहुत लोग कर्ल्स मशीन से करते हैं, टोंग से करते हैं, तो टोंग मशीन से भी कर सकते हो, बट हम करने वाले हैं आइकॉनिक के स्ट्रेटनिंग वाले मशीन से। तो देखिए इसका टेक्निक बहुत ही इजी है। अगर आप लोग को इस पर पूरा वीडियो चाहिए कि किस तरह हमें आइकॉनिक के फ्लैट वाले आयरन से हमें कर्ल्स करना है, तो आप लोग मुझे कमेंट्स करिए, मैं आप लोग को इसके लिए डिटेल्स में एक वीडियो बनाऊंगा कि किस तरह हमें एक फ्लैट आयरन से कर्ल्स वाला लुक दे पाएँ। तो देखिए आप लोग देख सकते हो कि फाइनल रिजल्ट कितना बेहतरीन आ रहा है, ऊपर से एकदम फेडेड लुक आ रहा है और जहाँ पे हमारा हाईलाइट्स था वहाँ पर एकदम डार्क लाइट टाइप में बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट आया है। तो दोस्तों आप लोग भी इसे ट्राई करिए। ये कलर देख सकते हो आप लोग, ये कलर काफ़ी लोगों का डिमांड था, रेड कलर पर कोई वीडियो बनाई है, तो मैं आप लोग के लिए ये डिमांड पर मेजेंटा रेड का Loreal प्रोडक्ट का बहुत ही बेहतरीन सा रिजल्ट वाला वीडियो लेकर आ गया हूँ। तो आप लोग भी कमेंट ज़रूर करना दोस्तों, कमेंट्स नहीं करते हो, आप लोगों को कमेंट्स करना ही पड़ेगा, क्योंकि कमेंट्स नहीं करोगे तो मुझे पता कैसे चलेगा कि आप लोग को वीडियो कैसा लग रहा है। तो देखिए मैं कर्ल्स किस तरह कर रहा हूँ आइकॉनिक से मशीन से, और ये हमारा फाइनल रिजल्ट कितना बेहतरीन सा शाइन आया है। और हमारा हाईलाइट्स भी देख सकते हो कि कहीं पर लाइट कहीं पर डार्क एकदम मर्ज होते हुए दिख रहा है। तो दोस्तों आप लोग मुझे ज़रूर से ज़रूर बताना कि मेरा ये वीडियो कैसा लगा। और Instagram पर नए हो तो जल्दी जल्दी जाइए Instagram पर, मुझे फॉलो करिए। Instagram का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाइए, मुझे फॉलो करिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, भूलना नहीं। और फॉलो करके वहाँ पर मुझे आप लोग मैसेज कर सकते हो, कोई भी डाउट हो आप लोग के डाउट मैं क्लियर करूँगा। और इसी तरह आप लोग के लिए नए नए वीडियोज़ आते रहेंगे, आप लोग भी अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए ताकि मुझे भी पता चले कि काफ़ी ज़्यादा आप लोग का प्यार मुझे मिल रहा है और मैं आप लोग के लिए इसी तरह वीडियो बनाता रहूँ, क्योंकि मेहनत लगती है दोस्तों वीडियो बनाने में। और वीडियो आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Bye bye, take care.